हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका स्पेशल kitchen 9 में। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से और घर में रखे हुए चीज़ों से मैं आपको बहुत ही इजी रेसिपी, ये देखिए स्वीट रेसिपी मैं बहुत ही इजी तरीके से आपको बताने जा रही हूँ। ना इसमें आपको कंडेंस मिल्क की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही मार्केट से कुछ लाने की आवश्यकता है। बस आपके घर में रखे हुए सिंपल जो चाय के साथ हम लोग टोस्ट लेते हैं ना, बस उसी टोस्ट से आज हम बनाएंगे बहुत ही स्वीट रेसिपी जो आपको काफ़ी पसंद आएगी। और यकीन मानिए, अगर इस रेसिपी को एक बार आप बना लिए तो ये कोई पेस्ट्री से बिल्कुल ही कम नहीं लगने वाली है दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस स्वीट रेसिपी। इसके लिए मैंने लिए हैं आधा किलो दूध। आप कोई भी नॉर्मल दूध ले सकते हैं। ये देखिए, मैंने आधा किलो दूध को इस बर्तन में रख दिए हैं। बर्तन हमारे मोटे वाले रहेंगे ताकि ये नीचे दूध की लेयर बैठे ना। और फिर मैंने ऐड किया इसमें स्वाद अनुसार चीनी, लगभग सात से आठ चम्मच मैंने चीनी ऐड किया है और इसे अच्छी तरह से आपको मिक्स करने हैं। चीनी हमारी अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी है और दूध भी हल्के गर्म हो चुके हैं। अब कुछ नहीं करना है, आपको सिंपल एक कटोरी में दूध निकाल लेने हैं। ये देखिए, मैं इसी से डायरेक्ट दूध निकाल लेती हूँ ताकि हमारे बर्तन बहुत ही कम गंदे हो। ये देखिए, दो कटोरी मैंने रखे हैं, मैं दोनों में थोड़े-थोड़े दूध निकाल लूँगी। लगभग ये देखिए, दो चम्मच मैंने बड़े चम्मच से निकाला है इसमें और दो से तीन चम्मच मैंने इसमें निकाला है। ये देखिए, दो पार्ट में दूध को अलग से डिवाइड कर ले आप, अलग अलग। देखिए, मैंने दो हिस्से में दूध ले लिए हैं दोनों में। अब मैं इसमें डालूंगी, ये देखिए, अब मैंने डाला है इसमें कॉर्नफ्लावर। इसमें लगभग दो से अढ़ाई चम्मच आपको कॉर्नफ्लावर के लेने हैं। अगर आपको कॉर्नफ्लावर यूज नहीं करना है तो आप डायरेक्ट दूध से भी बना सकते हैं। दूध को एक लीटर लेना है आपको और सुखा के इसे आधा लीटर कर लेना है, उससे भी काफ़ी गाढ़ी हो जाएगी और बहुत ही टेस्टी बनेगी। और अगर आपके पास दूध कम है तो ये कॉर्नफ्लावर भी यूज कर सकते हैं। सिंपल सी ये पैकेट है दोस्तों, ये पंद्रह से बीस रुपये में ईजिली आपको कोई भी शॉप में मिल जाएगी। आप इसे हमेशा रखें, डेजर्ट बनाने में ये बहुत ही काम आती है। और ये देखिए, मैंने कॉर्नफ्लावर को अच्छी तरह से दूध में मिक्स कर दिया है और इसे लगातार आपको चलाते रहना है ताकि ये इसकी गुठली बिल्कुल ना बैठे और अच्छी तरह से इसे मिक्स करते रहे। ये देखिए, इससे दूध बहुत ही जल्दी गाढ़ी हो जाती है। और हाँ दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रिक्वेस्ट है हम्बली आपसे कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि मैं इसी तरह आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन लाती रहूँ और अच्छी अच्छी वीडियो बने इसी तरह बनाती रहूँ। ये देखिए, दूध हमारे प्रॉपरली गाढ़े हो रहे हैं, आप देख सकते हैं ये बहुत ही जल्दी गाढ़े हो जाते हैं कॉर्नफ्लावर डालने से। ये देखिए, अब आपको पता कैसे लगेगा कि हमारे दूध अच्छी तरह से गाढ़े हो चुके हैं, तो एक सिंपल सी ट्रिक है दोस्तों। ये देखिए, लगातार आपको चलाते हुए ये देखिए चम्मच में अच्छी तरह से अगर चिपक जाए ये दूध हमारे, ये देखिए मैंने इस तरह उल्टा किया चम्मच को और ऐसे स्टेयर किया, ये देखिए अच्छी तरह से एक, एक मोटी सी लेयर जम जाती है। तो समझिए दूध हमारे तैयार हो चुके हैं। तो चलिए आगे की तैयारी कर लेते हैं। इसके लिए मैंने बच्चे के टिफ़िन का यूज किया है। ये देखिए, आपके पास अगर स्टील के भी बर्तन हो और चौड़े वाले तो आप उसे ले सकते हैं। और देखिए सारे टोस्ट को मैं इसी तरह अच्छी तरह से सेट कर दूँगी। ये देखिए, ये लगभग चार टोस्ट थे, मैंने अच्छी तरह से सेट कर दिया और जो बीच में जो मेरे जगह थे मैं उसे भी अच्छी तरह से फिल कर दूँगी। और ये जो दूध मैंने एक्स्ट्रा बचा के रखे थे दो कटोरी में अलग से, तो एक दूध को तो मैंने यूज कर लिया था उसी समय कॉर्नफ्लावर डाल के, और ये दूसरे दूध है ताकि ये अच्छी तरह से टोस्ट में मिलाना है, ताकि ये अच्छी तरह से फूल जाए दूध हमारे प्रॉपरली। आप चाहे तो डायरेक्ट भी दूध में डाल सकते हैं, उससे और भी ज़्यादा सॉफ्ट बनेगी, लेकिन मुझे थोड़े हार्ड वाले पसंद है, इसीलिए मैं हल्के से दूध इसमें मिला रही हूँ। दूध में मेरे चीनी मिक्स थे और फिर जितने भी मेरे घोल है ये मिश्रण वाले, ये देखिए इसे अच्छी तरह से आपको डाल देने हैं टोस्ट के ऊपर। ये दूध के मिश्रण जो रहेंगे वो हल्के से गर्म ही रहेंगे, तभी ये अच्छी तरह से सोख पाएँगे, अच्छी तरह से टोस्ट में मिल पाएँगे, इसीलिए आपको थोड़े से गर्म दूध लेना है। टोस्ट को अच्छे से कवर करने के बाद आपको डालने हैं, ये देखिए नारियल का बूरा मैंने डाला है, ये नारियल का चूरा है। ये देखिए बहुत अच्छी तरह से आपको डेसिकेटेड कोकोनट लेना है और इसके ऊपर अच्छी तरह से छिड़क देने हैं और फिर एक कोटिंग फिर से आपको करनी है टोस्ट की। ये देखिए जैसे मैं कर रही हूँ इसी तरह आप सभी को अच्छी तरह से फिर से प्रेस करें और अच्छी तरह से दबा दबा के अच्छी तरह से सेट कर ले। ये देखिए मैंने सभी को सेट कर लिया है, लगभग अच्छी तरह से सेट करना है आपको। ये देखिए इसके ऊपर फिर से आप दूध वाले जितने मिश्रण थे सभी को फिर से ऐड करें आप, अच्छी तरह से फिर से फील करें आप। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से आपको भरना है दूध वाले मिश्रण को, जैसे मैं भर रही हूँ। उसके बाद फिर से आपको एक लेयर ये देखिए नारियल के कोटिंग के फिर से लगा देनी है। आपके पास अगर ड्राई फ्रूट भी है तो आप उससे भी लगा सकते हैं, उससे भी काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है, लेकिन मेरे पास नारियल के चूरे थे इसलिए मैं नारियल के चूरे का इस्तेमाल कर रही हूँ। ये देखिए डेसिकेटेड कोकोनट का, इसे अच्छी तरह से फिल कर दे और देखिए इसे लगभग तीन से चार घंटे आपको डीप फ्रीजर में छोड़ देने हैं ताकि ये अच्छी तरह से प्रॉपरली सेट हो जाए और अच्छी तरह से फूल जाए और बिल्कुल ठंडा ठंडा इसे हम लोग तीन से चार घंटे होने के बाद मैं निकाल लूँगी। ये देखिए मैंने निकाल लिया है। अब मैं इसे कट्स करके दिखाती हूँ। ये देखिए मैं इसे कट्स कर रही हूँ। ये ईजीली, बहुत ही ईजीली आपके कट्स हो जाएंगे। अगर आपको कभी भी टेस्टी डिश खानी हो स्वीट वाली तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए मैं अच्छी तरह से कट्स कर ली हूँ और मैं एक लेयर निकाल लेती हूँ, एक टुकड़ा। ये देखिए बहुत ही डिलीशियस और बहुत ही यम्मी लग रही है ना। इसी तरह मैं अब स्वीट का दूसरा टुकड़ा निकाल लेती हूँ। ये देखिए ये बहुत ही छोटा टुकड़ा मैंने काटा है। आप चाहे तो इसमें फिर से अच्छी तरह से डेसिकेटेड नारियल का यूज करें और इसके ऊपर आप, आप कद्दूकस करके चॉकलेट भी यूज कर सकते हैं। ये देखिए मैंने दस रुपये वाले डेयरी मिल्क लाए थे और इसे अच्छी तरह से मैंने कद्दूकस करके डीप फ्रीजर में रख दिया था और जब इसे खाने का मन हो तभी आप इसमें डालें, तब तक ये गलेगी भी नहीं और काफ़ी टेस्टी लगेगी और खाने में भी बहुत ही मज़ेदार लगती है दोस्तों। तो कैसी लगी आज की हमारी ये रेसिपी, ये हमें आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और फिर से मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।